हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 19 मई 2019 और यह हमारी एक सौ छप्पनवीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में आईसीसी ने वर्ल्ड कप की इनामी राशि कितनी की है? तो इसका सही ऑप्शन है 28 करोड़ रुपए। हाल ही में आईसीसी ने वर्ल्ड कप की इनामी राशि बढ़ाकर 28 करोड़ रुपए की है। दोस्तों, इससे पहले यह राशि छब्बीस हजार करोड़ रुपए थी। साथ ही उपविजेता को 2 मिलियन यानी 14 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। दोस्तों, आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 का 12वां संस्करण इंग्लैंड और वेल्स में 30 मई से 14 जुलाई के बीच किया जाएगा। इस बार कुल 10 टीमें हिस्सा ले रही हैं इस आईसीसी वर्ल्ड कप में। दोस्तों, अब बात आई है आईसीसी की, तो आपको इसके बारे में बता दें, आईसीसी का full form international cricket council होता है। आईसीसी की स्थापना 15 जून 1909 में की गई थी। दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर दुबई, यूनाइटेड अरब अमीरात में है। दोस्तों, 105 मेंबर कंट्री हैं आईसीसी में। आईसीसी के चेयरमैन हैं शशांक मनोहर और आईसीसी के सीईओ हैं मनु साहनी। दोस्तों, आपको आईसीसी का मोटो याद रखना है। आईसीसी का मोटो है क्रिकेट फॉर गुड। तो इतना आपको आईसीसी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सासाकावा अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है प्रमोद कुमार मिश्रा। हाल ही में प्रमोद कुमार मिश्रा को संयुक्त राष्ट्र का सासाकावा अवार्ड दिया गया है। दोस्तों, ये भारतीय प्रधानमंत्री के अतिरिक्त प्रधान सचिव हैं। इन्हें यह अवार्ड आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए दिया जा रहा है। दोस्तों, इस अवार्ड की घोषणा स्विट्जरलैंड के जिनेवा में छठवें सत्र पर दी गई थी। दोस्तों, यह अवार्ड आपदा जोखिम प्रबंधन के क्षेत्र में प्रदान किया जाने वाला सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है। इस पुरस्कार की स्थापना 1986 में की गई थी। आपको बता दें, सासाकावा अवार्ड की स्थापना 1986 में की गई थी और ये अवार्ड हाल ही में प्रमोद मिश्रा को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में 2023 में एशिया कप फुटबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किया जाएगा, जिसका सही ऑप्शन है चीन। चीन में 2023 में एशिया कप फुटबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किया जाएगा। दोस्तों, इससे पहले 2004 में भी इसका आयोजन चीन में किया गया था। 2019 में एएफसी यानी एशियन कप फुटबॉल चैंपियनशिप को कतर ने जीता था। तो इतना आपको इस चैंपियनशिप के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है चीन की, तो आपको मैप में चीन के बारे में बता दें। मैप में ये जगह चीन को दर्शाती है। चीन की राजधानी है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी और चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। तो दोस्तों, इतना आपको चीन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की महिला कामी रीता ने रिकॉर्ड्स तेईसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की है? तो इसका सही ऑप्शन है नेपाल। कामी रीता नेपाल की रहने वाली हैं और इन्होंने सफलतापूर्वक तेईसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। दोस्तों, ये उनचास वर्ष की हैं और इन्होंने अपनी पहली जो चढ़ाई माउंट एवरेस्ट पर की थी वह उन्नीस सौ चौरानवे यानी 1994 में की थी। दोस्तों, 2019 में ये एक बार और माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने की सफलता हासिल कर चुकी हैं। दोस्तों, कामी रीता नेपाल की रहने वाली हैं, तो आपको मैप में नेपाल के बारे में बता दें। मैप में ये जगह नेपाल को दर्शाती है। नेपाल की राजधानी है काठमांडू। नेपाल की करेंसी है नेपाली रुपया। नेपाल के राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी और नेपाल के प्रधानमंत्री हैं खड़ग प्रसाद ओली। तो इतना आपको नेपाल के बारे में याद रखना है। Next question, Hurun India art list अनुसार कौन से भारतीय सबसे सफल कलाकार हैं? तो इसका सही ऑप्शन है Anish Kapoor. Anish Kapoor Hurun India art list के अनुसार सबसे सफल भारतीय कलाकार हैं। दोस्तों, 2018 और 2019 में इनका कुल कारोबार एक सौ अड़सठ दशमलव दो पांच करोड़ रुपए रहा है। इनकी सबसे महँगी बिक्री कलाकृति जो है वह है स्टेनलेस स्टील प्रतिमा की। दोस्तों, अनु अनीश कपूर की कृतियों की नीलामी घरों में कीमती के मामले में सर्वाधिक मांग है। अनीश को 2017 में इजराइल की ओर से जेनेसिस पुरस्कार से भी नवाजा गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक भारतीय कलाकार है। तो आपको इस लिस्ट के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस फुटबॉलर को क्रू डी सेट जॉर्डी से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है लियोनेल मेसी। हाल ही में लियोनेल मेसी को क्रू डी सेट जॉर्डी नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, यह अवार्ड पाने वाले ये बार्सिलोना क्लब के दूसरे फुटबॉलर हैं। जोहान फ्रिक को यह अवार्ड 2006 में दिया गया था और अब लियोनेल मेसी को भी क्रू डी सेट जॉर्डी अवार्ड दिया गया है। दोस्तों, क्रू डी सेट जॉर्डी यह एक कैटोलिना का नागरिक सम्मान है। तो इतना आपको इस सम्मान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले में पहली बार बूथ के बाहर बैलेट पेपर का पोस्टर लगाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। इंदौर जिले में पहली बार चुनाव आयोग के द्वारा बूथ के बाहर बैलेट पेपर का पोस्टर लगाया जाएगा ताकि इससे मतदाता को कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। दोस्तों, अब बात आई है इंदौर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इंदौर के बारे में बता दें। मिनी मुंबई अहिल्याबाई नगरी होलकर राजधानी के नाम से इंदौर को जाना जाता है। चंबल, क्षिप्रा और खान प्रमुख नदियाँ हैं इंदौर की। दोस्तों, मध्य प्रदेश वित्त निगम मुख्यालय भी इंदौर में ही स्थित है। आपको बता दें, देश का एकमात्र शहर है जहाँ आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित की गई थी। गेहूँ अनुसंधान केंद्र भी इंदौर में ही बनाया गया है। दोस्तों, राज्य का पहला हिंदी दैनिक जगजीवन इंदौर से प्रकाशित हुआ था। भीमराव अंबेडकर की जन्म स्थली भी इंदौर ही है। दोस्तों, रालामंडल वन्यजीव अभ्यारण्य भी इंदौर में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में बिजली कंपनी ने सेवाएँ बेहतर देने कौन सा नंबर जारी किया है? तो इसका सही ऑप्शन है 1912। हाल ही में बिजली कंपनी ने मध्य प्रदेश में 1912 ये नंबर शिकायतों से रिलेटेड और सेवाओं को बेहतर करने के लिए जारी किया गया है। दोस्तों, टोल फ्री नंबर बिजली कंपनी की ये सुविधा 24 घंटे सातों दिन चालू रहेगी। दोस्तों, जबलपुर स्थित मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र बिजली वितरण कंपनी ने इस नई सर्विस के रूप में सागर और पन्ना जिले को भी जोड़ा है। इस नंबर पर कॉल करके हम डुप्लीकेट बिजली बिल की भी मांग कर सकते हैं और वहाँ से वो लोग इस बिल को सेंड करेंगे हमारे व्हाट्सएप नंबर पर। तो ये सुविधा बहुत अच्छी है और इसे मध्य प्रदेश के सागर और पन्ना जिले को जोड़ा गया है और ये नंबर है 1912 यानी 1912। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब नेशनल म्यूजियम डे मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 18 मई। हाल ही में 18 मई को नेशनल म्यूजियम डे मनाया गया है। दोस्तों 2019 में इसकी जो थीम है वह है म्यूजियम्स एज कल्चरल हब्स। तो आपको इस थीम के बारे में याद रखना है। दोस्तों आपको बता दें 2018 में नेशनल म्यूजियम डे की जो थीम थी वह है हाइपर कनेक्टेड संग्रहालय, एक दृष्टिकोण एक प्रकाशन। 1977 में इस दिवस की शुरुआत अंतर्राष्ट्रीय परिसर द्वारा, परिषद द्वारा की गई थी। तो आपको इस इंटरनेशनल म्यूजियम डे के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी में शामिल करने की तैयारी की जा रही है? जिसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल शहर को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी में शामिल करने की तैयारी की जा रही है। दोस्तों भोपाल में ऐतिहासिक इमारतों के संरक्षण का काम किया जा रहा है। साथ ही भोपाल में पर्यटन बढ़ाने के लिए संरक्षण किया जा रहा है इन इमारतों का, और इसीलिए भोपाल को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी घोषित किए जाने के लिए तैयारियाँ शुरू हुई हैं। दोस्तों अब ये बात आई है यूनेस्को की, तो आपको इसके बारे में बता दें। दोस्तों यूनेस्को का full form United Nations Educational Scientific and Cultural Organization होता है। इसकी स्थापना 4 नवंबर 1946 यानी 1946 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है और यूनेस्को के हेड हैं आंद्रे अजुले। तो दोस्तों इतना आपको यूनेस्को के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस समूह के द्वारा अमृत जलम अभियान का आगाज किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है पत्रिका समूह के द्वारा। हाल ही में पत्रिका समूह के द्वारा अमृत जलम अभियान का आगाज किया गया है। दोस्तों हमें जल का संरक्षण करना बहुत जरूरी है, चाहे वो बरसाती जल हो या नदी तालाब का। यह अभियान पिछले 15 वर्ष से पत्रिका के द्वारा मानसून के पहले की तैयारी का अभियान है। दोस्तों यह भारत के 9 राज्यों में अभियान चलाया जाएगा। ये बहुत इंपोर्टेंट अभियान है और एक सकारात्मक अभियान भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन madhya pradesh के मुख्य सचिव हैं? तो इसका सही ऑप्शन है सुधीर रंजन मोहंती। हाल ही में सुधीर रंजन मोहंती madhya pradesh के मुख्य सचिव हैं।
दोस्तों, अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन ऑफ the day है, हाल ही में किस जिले में हजारेश्वर मेला लगाया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ज्यादा से ज्यादा आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, कल हम आपके साथ फिर हाजिर होंगे नए वीडियो के साथ। दोस्तों, दो दिन का मैं थोड़ा बिजी रहा, इसलिए दो दिन का करंट अफेयर का वीडियो अपलोड नहीं कर पाया हूं, उसके लिए सॉरी। लेकिन नेक्स्ट टाइम से ऐसा नहीं होगा, नेक्स्ट टाइम से पर डे का वीडियो आपके लिए आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार, have a nice day.